हेलो स्टुडेंस गुड मॉनिंग आज हम क्लास वान मैथ की चैप्टर 13 डाटा हैंडलिंग के बारे में पढ़ेंगे देखो पीच नमर है 122 डाटा हैंडलिंग मतलब तथ्यों को कैसे हैंडल करते हैं तो यहां पर बहुत सारे डाटा दिये हुए हैं अबजेक्ट दिये हुए हैं तो यह सारे अबजेक्ट को हम कैसे ग्रूब में भाग करके उसको कलेक्शन करेंगे या उसको गिनेंगे data means facts and figures data मतलब तथ्यो when we are given a set of facts or figures we have to arrange them according to their group and we must count them जब हमको एक data दिया जाता है या तथ्यों को दिया जाता है तो हम उसको क्या करते है उसको बेवस्तित उस सारे objects को समोह को group में अलग-अलग करते है और उसको गीनते है count करते है और उसको ही data collection कहा जाता है तो यहाँ पर बहुत सारे data है उसको हम collect करेंगे गीन कर हम उसको लिखेंगे तो यहाँ पर watermelon, tomato orange, chili green chili और papaya, banana और lady's finger दिया हुआ है तो यह सारे data को हम कैसे collection करेंगे count the number of each type of fruit and vegetables and fill in the boxes तो इसको हम fruits और vegetables को count करके हम box को पुरा करेंगे तो orange orange को count करो कितने है orange एक ही है तो यहाँ पर one लिखना, then watermelon one, two, three, three है तो यहाँ पर three लिखना, then tomato four है तो four लिखना है ऐसे ही इसको count करके यह सारे data को count करके गिनना और यहाँ पर लिखना, इसको ही data है लेली कहा जाता है तो यह अपने अपने book में करना, thank you 洁पी करें लिखना है